अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं कुछ ड्रेसेस लेकर आई हूँ जो कि घर में रेडी हुए हैं और इनको आप देख के कुछ आइडियाज़ मिल जाएंगे जिससे आप इनको रेडी करवा सकते हैं। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो किस तरीके से इनको रेडी किया गया है और ये देखें, ये एम्ब्रॉयडरी वाला ऊपर वाला पैनल था, इसको बिल्कुल शर्ट के साथ ही अटैच नहीं किया बल्कि थोड़ा सा गैप देते हुए अलहदा से इसको ऊपर जैकेट टाइप सिलाई कर लिया। तो ये देखिए नीचे से भी ओपन इधर वाली साइड से, और ये गला भी बिल्कुल ओपन है अलहदा से और बाजू भी अलहदा से हैं। तो ये देखें, ये इसको बंद करते हुए सेंटर से ऊपर टसल लगा दिए। बाजुओं के ऊपर ऑलरेडी एम्ब्रॉयडरी थी तो इधर छोटी सी बारीक सी पाइपिंग लगा दी। तो अब नीचे घेरे की तरफ आते हैं। इसको चौक वगैरह तो नहीं रखे, बिल्कुल अम्ब्रेला शेप में बंद कर दिया, ऊपर पैनल लगा दिया। तो अब आप देख सकते हैं नीचे वाला जो घेरा है थोड़ा पीछे वाला लॉन्ग है और आगे वाला थोड़ा सा ऊंचा रखा, और पीछे वाले की गोल शेप और आगे वाले की बिल्कुल सीधी शेप। तो इसके साथ ही अब आगे ट्राउज़र की तरफ चलते हैं। ये देखें ट्राउज़र को ज़्यादा डिज़ाइन नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी थी तो बटन लगा दिए और ये इस तरीके से ट्रायंगल से उसी कलर को कंट्रास्ट करते हुए कट्स लगा दिए। इसकी बैक साइड भी आप देख सकते हैं। तो अब एक और ट्राउज़र है जो कि बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा है। तो इसके ऊपर ये एंकर थ्रेड के साथ वर्क हुआ और लेस लगाई। तो इसकी जो शर्ट थी उसके ऊपर रेड कलर के फ्लावर्स थे तो इसलिए रेड और ब्लैक को मैच करते हुए इसको रेडी किया। ये देखिए बारीक पिनटक्स नीचे वाली साइड पे और सेंटर में कट वर्क। तो अब आप देख सकते हैं। और ये देखें मेरे पास कुछ लेसेस के पीस थे, इनको कपड़ों के ऊपर किस तरीके से लगा दिया। थोड़ा सा पीस जो था घेरे पे और इसी दो पीसों को जोड़ते हुए लेस के इसका गला सा बना दिया और साइडों पे कपड़े को टच देते हुए पट्टियाँ लगाते हुए कलियों वाली तकरीबन शर्ट सी रेडी हो गई। तो अब इसके ऊपर सेंटर में बटन लग जाएंगे तो और भी अच्छा लगेगा। तो ये देखें आगे गला है, ये बहुत सिंपल सा ऊपर वाली साइड थी तो इसको क्या किया, ये जो पट्टी लगाई है ये शर्ट से साइड से बचा हुआ बॉर्डर था, तो इसको इसके ऊपर करते हुए अटैच किया और ये देखें सीढ़ी लेस इसके घेरे में जब बॉर्डर को अटैच किया तो सीढ़ी लेस का इस्तेमाल हुआ। तो इस तरीके से ऊपर वाली सिंपल साइज़ जगह जो थी वो भी गला एक मोतियों वाला लगाने से प्यारा सा बन गया। और अब देखें ब्लैक और मैरून का टच देते हुए गले को तैयार किया है। सेंटर में बटन लगे और ये ट्रायंगल सी वो ट्राउज़र का जो कपड़ा था उसकी वो लगाते हुए गला और बाजुओं पे देख सकते हैं। लटकने वाली लेस और मिड में वो सीढ़ी लेस थोड़े से मोटे वाली उसको लगा दिया। और इसी तरीके से घेरे पे भी और वहाँ पे थोड़ी सी ऊंचाई पे ये सीढ़ी लेस लगा दी। तो इस तरीके से ये दो टच में कलर में टच देते हुए रेडी हुआ। ये इसका ट्राउज़र है, यहाँ पे भी ज़ाहिर है फिर मैरून कलर का टच देते हुए इसको रेडी किया है और बटन नीचे भी लेस। तो इस तरीके से आप लोग भी अपने कुछ आइडियाज़ ले के ये ड्रेसेस रेडी करवा सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें, इससे नई नई वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहेंगी। ये देखें, ये कट वर्क्स साइड से बचे हुए कपड़े के लगाते हुए गले को रेडी किया और लेस लगा दी इनके तीनों साइडों पे। ये अब आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक कलर या दो कलर को लेके भी इस तरीके से रेडी कर सकते हैं और आते हैं स्लीव की तरफ। तो ये बिल्कुल ओपन रखे थे, ये थोड़ी थोड़ी सी ऊपर वो पट्टियाँ सी लगा दी और यहाँ से गोल शेप देते हुए छोटा सा कट रखते हुए बाजू को रेडी कर लिया। तो ये इसकी शलवार थी, उसका पांचे में ये देखें पाइपिंग दोनों तरफ कर दी। तो अब ब्लैक की तरफ आते हैं। ब्लैक को दिया है स्किन कलर से टच और बैन के अंदर वाली साइड पे स्किन और इधर भी थोड़ा सा शोल्डर बनाया और इस तरीके से इसको रेडी किया और बटन और नीचे से स्ट्रिप निकालती हूँ बाहर की तरफ। तो इसको इसके साथ इस तरीके से बटन लगेगा तो ये बाजू प्यारा लगेगा और थ्री क्वार्टर छोटा ज़रा होते हुए रेडी हो जाएगा। तो ये भी बड़ा अलग सा बड़ा प्यारा पहनने जाने वाला सूट है। गोल घेरे के नीचे से शेप दे दी। अब आते हैं बच्चे के फ़्रॉक की तरफ। तो ये देखें, ये कलियाँ सी डालते हुए ऊपर लेस अटैच कर दी और इस तरीके से बड़ा सा गोल गला और साइडों पे लेस और सेंटर में बटन लगा दिए।
तो थोड़ा सा फ्लेरी सा नीचे से फ्रॉक टाइप बनाते हुए चौक बंद कर दिए और नीचे की तरफ पाइपिंग लगा दी। और चलते हैं इसके बाजू की तरफ। बाजू में जो ट्राउज़र का बचा हुआ थोड़ा सा कपड़ा था उसको लगाते हुए इसको फ्लेरी सा थोड़ा सा अम्ब्रेला शेप में बाजू दे दिया और यहाँ पे लेस लगा दी। मेरे चैनल पे कपड़ों की डिज़ाइनिंग भी है, ट्राउज़रों की, बाजुओं की कटिंग और सिलाई और गले की डिज़ाइनिंग है। तो आप विज़िट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखें, ये पट्टी लगी है पाइपिंग करते हुए और सेंटर में बटन और इसकी कमर में चौनट डाल के ऊपर लेस लगा दी और सेंटर में ये जो जगह थी इसको बिल्कुल बगैर चौनट के सिंपल ही रहने दिया। ये देखें साइडों पे लेस और इसके बैक पे भी इसी तरीके से जाती हुई लेस। तो इसके जो नीचे किनारा था वहाँ पे हमने वो कर दी है पाइपिंग। और अब आते हैं अगले सूट की तरफ। ये देखें, ये बैन पाइपिंग कर दी है और इसके साइड पे बटन लगे हैं क्योंकि इस सेंटर में फ्लावर्स आ रहे थे, तो क्यों ना कि फिर इस तरह का डिज़ाइन सेलेक्ट किया कि हमारा ये फ्लावर भी बच जाए और डिज़ाइनिंग भी ख़राब ना हो, तो इसलिए ये साइड पे बना दिया तो और भी अलग और प्यारा लगने लग गया। तो नीचे इसके लेस लगा दी। तो बाजू देखें अम्ब्रेला शेप में बना दिए और नीचे की तरफ पाइपिंग कर ली है या वो और ऊपर लेस लगा दी। ये देखें सेंटर में बटन लगा दिए पाइपिंग करने के बाद और इसके बाजू बड़े प्यारे से बनाए हैं डबल फ्रिल लगा के। ये देखें, ये इधर पीको की है नीचे और ऊपर जो जोड़ था वहाँ पे लेस अटैच करते हुए इसको प्यारी सी शेप देते हुए रेडी किया है। तो इनकी सिलाई और अगर आपने देखनी है तो मेरे चैनल पे इनकी कटिंग और स्टिचिंग भी है। तो ये देखें, ये ट्राउज़र और ये पट्टी लगा दी साइडों पे, सेंटर में लेस और ये जो पट्टियाँ थी ये शर्ट से साइड से बचा हुआ बॉर्डर था वहाँ से हमने ले के इसको इस तरीके से डिज़ाइन किया। ये देखिए एक और ब्लैक कलर और स्किन इसमें सर्कल सा बना हुआ है, तो ये देखते हैं। ये देखें बड़ा ही प्यारा सा सिंपल सा गले का डिज़ाइन है और ये जो ऊपर बारीक सी लेस लगाई है इसको कमर पे ले आए हैं। तो इसी तरीके से बाजुओं के ऊपर दो लाइन लगा दी, थोड़ी सी बारीक थी तो फिर इसलिए दो का इस्तेमाल किया। और ये देखें आगे बढ़ते हैं।
ये देख सकते हैं, ये ट्राउज़र का बचा हुआ प्रिंटेड कपड़ा था, इसको किस तरीके से गले पे लगाया और इस तरीके से लाते हुए यहाँ पे पोटली बटन को अटैच करते हुए तीन चार कलरों का कॉम्बिनेशन किया और गले को रेडी किया और किनारे पे ये बाजुओं के और घेरे पे वो शिटल लेस थी बारीक सी, उसको लगाते हुए इसको कंप्लीट किया। तो एक और ट्राउज़र आ गया है, देखिए कितना अलग सा डिज़ाइन है। ये इधर छोटे छोटे प्लेट्स डले हैं, यहाँ पे सीढ़ी लेस है और नीचे शटल लेस बारीक सी लगा दी इसके किनारे पे और ऊपर भी सीढ़ी लेस। तो बनाना भी आसान है और वॉश करने के बाद भी ख़राब होने वाला नहीं है। तो ये चलते हैं बाजुओं की डिज़ाइनिंग की तरफ। तो अभी इसकी सिलाई कंप्लीट होने वाली है, तो आप देख सकते हैं। और इधर से कट वर्क किया और साइडों पे मोती वगैरह लगा दिए। तो ये भी समर सीज़न का बहुत ही प्यारा सा अलग सा डिज़ाइन है। ये समर सीज़न का एक और गले का डिज़ाइन आ गया। तो किस तरीके से इसका नेट का डिज़ाइनिंग की है, थोड़ा सा डार्क कलर था तो इसलिए इसके पे कट वर्क किया ताकि थोड़ा सा विजिबल हो सके और ऊपर मोती लगा दिए। ये थोड़ा सा मोटे कपड़े में ड्रेस है, जीन्स में था तो इसको वेलवेट ऊपर कॉलर और पट्टी सी बनाते हुए इसको किस तरीके से किया है ये देखें। ये साइड पे आप देख सकते हैं, ये चार प्लेट्स डाल दिए और इनको अटैच ऊपर से पट्टी एक और लगाते हुए थोड़ी सी डिज़ाइनिंग की और इसके ऊपर बटन और सेंटर भी में भी ओपन शर्ट है और वहाँ पे थोड़े से बड़े साइज़ के बटन लगा दिए और पट्टी लगाई है वेलवेट के ऊपर। और ये देखें, ये नीचे से ओपन रख दी है शर्ट। तो ये देखें, कफ पे भी इसी तरीके से हमने वो लगा दिया है बॉर्डर। उम्मीद करती हूँ आपको ड्रेसेस अच्छे लगे होंगे। मेरे वीडियो को लाइक कर दें। और इसके बैक पे देखें, ये किस तरीके से ये वी सी शक्ल देते हुए इसको छोटे छोटे प्लेट्स डाल दिए हैं। तो थोड़ा सा आइडिया मिल जाता है किस तरीके से ये ड्रेसेस रेडी हुए हैं। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।